हेलो दोस्तों, स्वागत है सभी का आपका अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों, झारखंड बोर्ड के क्लास एट के विद्यार्थी, जी हाँ दोस्तों, जिन्होंने आप लोगों का झारखंड मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति का फॉर्म भरे थे, आप लोगों को अगर समझ में नहीं आ रहा है क्या क्या क्वेश्चंस पूछा जाएगा, क्योंकि एग्जाम पहली बार होने जा रहा है झारखंड में, जिसमें प्रत्येक विद्यार्थी को, जी हाँ दोस्तों, पाँच हज़ार विद्यार्थी को यहाँ पर पर मंथ एक हज़ार रुपये करके दिए जाएंगे। कम बड़ा मौका नहीं है आप सभी के सामने, और सिर्फ एक ही बार मौका मिलेगा, इसी बार आप लोग एग्जाम देने जा रहे हो। और इसमें दोस्तों पाँच हज़ार विद्यार्थियों का सिलेक्शन भी होगा, उनको पर मंथ एक हज़ार करके मिलेगा भी। इस बार कंपटीशन कम है, अच्छा से दिन रात मेहनत करके पढ़ाई कर लो, ज़्यादा कुछ नहीं है, सेवन और एट को कुछ देख लो, अपना बेसिक ठीक ठाक कर लो। मैं अभी बताने वाला हूँ क्या क्या पूछेगा, क्वेश्चन भी कुछ दिखाऊंगा अभी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। और सभी दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि शेयर करके किसी का अच्छा होगा तो आपका जरूर कहीं ना कहीं अच्छा होगा। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग को पूछेगा मेंटल एबिलिटी टेस्ट। दोस्तों बता दो, एक हज़ार रुपया करके जो मिलेगा आप लोग पर मंथ, यानी कि बारह महीना में बारह हज़ार, और ये आप लोग का चार साल तक, यानी कि नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व, चार साल, यानी कि टोटल अड़तालीस हज़ार, समझ रहे हो। आपको पर मंथ हज़ार रुपया करके जो मिलेगा, समझ रहे हो, हज़ार रुपया में पर मंथ आपका सारा खर्चा निकल जाएगा पढ़ाई का, साथ में एक्स्ट्रा एक दो रुपया खाने को भी मिल जाएगा। तो हज़ार रुपया और स्कॉलरशिप पाना एक अपने आप में गौरव का बात है। तो यार पढ़ लो अच्छा से ताकि आपको मिले, ठीक है। तो देखिए, आपको यहाँ पर एक एग्जाम होगा मैट का और एक एग्जाम होगा सेट का, ठीक है। मैट यानी कि मेंटल एबिलिटी टेस्ट, ओके। इसमें आप लोग का देखिए मेंटल एबिलिटी पूछेगा पैंतालीस नंबर का, ठीक है, जिसमें रीजनिंग टाइप का क्वेश्चन रहेगा। इंग्लिश पूछेगा बीस नंबर का और हिंदी पूछेगा पच्चीस नंबर का। इसमें आप लोगों का कुछ आप लोगों का बुक से भी रह सकता है और ग्रामर पोर्शन भी रह सकता है, ठीक है। और इसके बाद देखिए दोस्तों, हम लोग अगर स्कॉलर स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट यानी कि सेट, ठीक है, जो सेट का एग्जाम है, इसमें आप लोग का क्या रहेगा, देखिए साइंस का रहेगा पैंतीस नंबर, सोशल साइंस पैंतीस नंबर और मैथमेटिक्स बीस नंबर। मैक्सिमम पोर्शन इसमें आप लोग का एट्थ का रहेगा, कुछ कुछ सेवेंथ का भी इसमें रहेगा, समझ रहे हो, कुछ कुछ सेवेंथ का भी रहेगा। तो चलिए अब कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, किस किस प्रकार के क्वेश्चंस आएंगे, आप लोग कैसा क्वेश्चंस एग्जाम में यहाँ पर पूछा जाने वाला है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चंस को। सबसे पहला एक सवाल है दोस्तों कि एक उत्तल बहुभुज जिसकी सात भुजाएं हैं, उनके कोनों का जोड़ क्या होगा, यानी कि सात भुजाएं हैं, इस प्रकार इस प्रकार से बनाया गया है, दो तीन चार पाँच छः, मतलब सात, चलो उतना अच्छा नहीं बना लेकिन ये बाहर तरफ ऐसा करके बनता है, ठीक है। चलो जो भी सात भुजाएं हैं, तो जब भी दोस्तों इस प्रकार से आप बनाओगे ना, तो जब भी सात भुजाएं होगा, ठीक है, सात भुजाएं होगा, तो उसमें देखना सभी भुजाओं का जोड़ कैसे निकालोगे। तो याद रखना, जब तीन भुजाएं होती है तो त्रिभुज बनता है, उसका जोड़ एक सौ अस्सी डिग्री होता है। जब चार भुजाएं होगी तो कितना होगा, तीन सौ साठ होगा। जब पांच भुजाएं हो जाएगी तो अब बस एक सौ अस्सी करके जोड़ते जाना, पांच भुजाएं हो जाएगी तो इसमें तीन सौ साठ में एक सौ अस्सी जोड़ दो, कितना हो जाएगा, जीरो आठ सौ चौदह का चार, हाथ मेरा एक, एक और चार, पाँच सौ चालीस डिग्री। छः जब भुजाएं हो जाएगी तो बस एक पाँच सौ चालीस में एक सौ अस्सी जोड़ दो, कितना हो जाएगा, जीरो आठ चार बारह का दो, हाथ मेरा एक, पाँच एक छः एक सात, सात सौ बीस डिग्री। उसी प्रकार जब सात भुजाएं हो जाएंगी तो इसमें एक सौ अस्सी जोड़ोगे और तो आपका कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी जब इसमें जोड़ दोगे तो आपका हो जाएगा पूरा पूरी 900 डिग्री, समझ रहे हो? तो 900 डिग्री इसका फाइनल आंसर हो जाएगा, समझ रहे हो? उसी प्रकार बस मैं समझा दिया था कि सात भुजाएं हो तो निकाल लो, छः भुजाएं, पांच भुजाएं, दस भुजाएं, जितना भी दो आराम से इस प्रकार एक सौ अस्सी का आप करके निकाल लेना। बस याद रखना कि तीन भुजाएं होती है एक सौ अस्सी होता है, चार भुजाएं होता है तीन सौ साठ होता है। अब ए बी का मान क्या होगा, बहुत ही अच्छा सवाल दिया है। देखो यहाँ पर क्या है, जोड़ है, यानी कि एक में आप कितना को जोड़ोगे कि जीरो हो जाएगा। तो बी के जगह पर हम नौ देंगे ना दोस्त, बी के जगह पर क्या रखेंगे नौ, तो ही नौ और एक दस का जीरो हो जाएगा, हाथ में रहेगा एक। लेकिन याद रखो बी की जगह पर नौ रखे हो तो यहाँ भी कितना होगा, यहाँ भी होगा, मतलब ये जो बी है यहाँ भी कितना होगा, यहाँ भी होगा नौ। तो यहाँ मान लो अगर नौ होगा तो ऊपर में तो दो है, तो उसके ऊपर में कितना होना चाहिए, कितना बोलोगे सात। अरे सात नहीं, हाथ में एक अभी बचा हुआ है, नौ और एक दस का जीरो हुआ है, हाथ में एक तो है ना अभी, एक तो हम जोड़ेंगे इधर, तो यहाँ पर एक की जगह पे छः होना चाहिए, छः दो आठ और हाथ में रहा एक, छः, हाँ नौ हो जाएगा ना, छः दो आठ हाथ में रहा एक नौ, तो इसी प्रकार यहाँ पर नौ हो जाएगा। तो समझ रहे हो यहाँ पर बी का वैल्यू हो गया नौ, ए का वैल्यू हो गया छः, यानी ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बोला है ए बी माइनस ए और माइनस बी प्लस वन का गुणनखंड निकालना है। तो देखिए यहाँ पर ए बी है ना, तो हम यहाँ पर ए कॉमन लेते हैं, क्या बचेगा बी माइनस वन बच जाएगा। और यहाँ पर माइनस बी प्लस वन है तो माइनस बी प्लस वन में कुछ नहीं कॉमन आएगा तो माइनस वन कॉमन लेंगे तो क्या बच जाएगा बी माइनस वन। अब देखो दोनों जगह पे बी माइनस वन हो गया तो बी माइनस वन आप लिख दोगे तो क्या बच जाएगा ए माइनस वन बच जाएगा, जो कि आपका आंसर हो जाएगा B minus one A minus one. कहीं भी है जी हाँ, आप लोगों को दिख रहा होगा, ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। बिल्कुल आसान आसान क्वेश्चन मैं ये सब आप लोग को पढ़ाया जब आप लोग एट क्लास का पढ़ा रहा था। एक थोड़ा देखिए एक घोड़ा, सॉरी थोड़ा नहीं घोड़ा, बारह दिन में अठारह किलोग्राम मक्का खाता है, नौ दिन में कितना खाएगा समझ लो, बारह दिन में कितना खाता है अठारह किलोग्राम, एक दिन में कितना खाएगा अठारह बटे बारह, एक एक नियम, बस एक एक नियम लगा, लगा दो। तो नौ दिन में कितना खाएगा भाई साहब, अठारह बटे बारह गुने नौ, काट कूट देना, आंसर आप लोग आ जाएगा, ठीक है। बस जो भी पॉइंट में आना कमेंट करके बोलना आंसर कितना आ रहा है। नेक्स्ट देखो कितना, पाँच के पावर में तीन और गुने पाँच के पावर में माइनस एक है, ठीक है। तो पाँच के पावर में जब तीन रहेगा और गुने पाँच के पावर में माइनस एक है, ठीक है, तो इसको जब सॉल्व करोगे ना दोस्तों तो पाँच के पावर में तीन और बटा पाँच के पावर में एक हो जाएगा। क्यों, ऊपर में अगर माइनस रहेगा तो बटा में आके माइनस टू हट जाएगा, मतलब पाँच के पावर में अगर माइनस दो रहता तो नीचे में आके पाँच के पावर में दो हो जाता। तो यहाँ पाँच एक गो है और यहाँ तीन गो है ना, तो एक गो पाँच कर जाएगा तो क्या गो पाँच बचेगा, यहाँ पर दो गो पाँच बचेगा ना, यानी पाँच का स्क्वायर आंसर हो जाएगा। समझ रहे हो, ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। एक सेंटीमीटर क्यूब बराबर कितना होता है, एक सेंटीमीटर बराबर होता है दस मिलीमीटर। चूंकि यहाँ पर सेंटीमीटर क्यूब है इसलिए कितना हो जाएगा, तीन गो है तो तीन को दस दे दो तो हजार हो जाएगा, हजार मिलीमीटर क्यूब, ठीक है। एक सौ अठारह हो गया। एक सौ उन्नीस नंबर, एक सौ उन्नीस नंबर बोला है कि मान क्या होगा यदि x बराबर एक हो तो, x बराबर एक होगा तो बस x जब एक लगा दो हो जाएगा। तो पाँच इंटू एक के पावर में दो पच्चीस माइनस तीन गुने एक के पावर में बत्तीस और प्लस दो इंटू एक के पावर में, एक के पावर में कुछ भी लगा दो ना भाई, वो एक ही रहेगा, समझ रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो होगा क्या, पाँच होगा माइनस तीन होगा और प्लस दो हो जाएगा, तो पाँच तीन दो, दो दो चार, चार आपका आंसर हो जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है। अनुपात चार बटे पच्चीस का प्रतिशत क्या होगा, चार अनुपात पच्चीस तो बटा लगा दो और प्रतिशत निकालने हैं तो सौ से गुना कर दो, पच्चीस चौके सौ, चार चौके सोलह आपका परसेंट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल इस तरह से निकालना है आप लोगों को भी। एक सौ तेईस के घन का इकाई अंक, एक सौ तेईस के घन की इकाई अंक की संख्या होगी, घन एक सौ तेईस का घन करोगे तो इकाई अंक क्या होगा, घन में देखो इस प्रकार इतना बड़ा घन करो तो बहुत टाइम लगेगा, लास्ट में देखो कितना है, लास्ट में तीन है, तो तीन को तीन बार गुना कर दो, तीन तरीका नौ, नौ तिया सत्ताईस हो रहा है, तो इसका घन करोगे तो लास्ट में ये चीज़ आने ही वाला है सात, तो यहाँ पर लास्ट में क्या हो जाए, इकाई अंक क्या हो जाएगी, इकाई संख्या होगी सात। बस इसी प्रकार के सवाल आएंगे, आप लोगों को समझ में आना चाहिए और हाँ अच्छे से पढ़ लो जो मैं समझा रहा हूँ यहाँ पर। इनमें से किस संख्या का वर्ग एक सम संख्या होगी, किसका वर्ग सम संख्या होगा, तो बाकी सब तो विषम है, इसका वर्ग करोगे तो ही सम संख्या मिलेगी क्योंकि लास्ट में सम संख्या है ना, दो सम संख्या है। अगला सवाल है दोस्तों कि एक वर्ग के विकर्ण एक दूसरे के होते हैं, क्या होता है, कमेंट करके बोलना, बहुत आसान सवाल है, समझ लो क्या होगा, कमेंट करके जल्दी बोलो। एक त्रिभुजाकार पिरामिड के कितने कोने होते हैं, त्रिभुजाकार पिरामिड, पिरामिड के कितने कोने होते हैं, पिरामिड समझ रहे हो जी हाँ, आप लोग प्रिज्म देखो, प्रिज्म उसी टाइप का, तो कितना कोना होता है त्रिभुजाकार पिरामिड का, तो दोस्तों उसमें आप तीन मत कर देना, उसमें चार कोने होते हैं, ठीक है, तो चार मार देना। अगला सवाल देखो इसमें क्या है, आ, निम्न में से, अरे भाई साहब क्या बोला है, एक्स वाले रैखिक समीकरण, रैखिक समीकरण मतलब जिसमें एक्स का स्क्वायर नहीं होता, इसको गुना करोगे तो एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, इसको भी सॉल्व करोगे तो एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, इसमें एक्स का स्क्वायर नहीं होगा, सॉल्व कर लेना पता चल जाएगा। तो रैखिक समीकरण जिसमें एक्स का स्क्वायर ना हो, इसमें तो एक्स का स्क्वायर दिख ही रहा है, तो ये आपका ऑप्शन तीन सही हो जाएगा, ठीक है। और ये तो आप लोग का दूसरा सब्जेक्ट का क्वेश्चन है, देख लो, इसका बोला है कि पृथ्वी पर मौजूद जीवों की विविधता, विभिन्न प्रकार के जो जीव रहते हैं और पर्यावरण के बीच संबंध को क्या कहते हैं, जैव विविधता कहते हैं भाई साहब। और अंतिम सवाल है, इसका आप लोग को घनमूल निकालने बोला है, तो बस इसका घनमूल निकालना है, चौंसठ का कितना हो जाता है चार, और दो सौ चालीस का सात, माइनस में है तो ये वाला हो जाए ऑप्शन नंबर चार, ठीक है। तो इसी प्रकार के सवाल आएंगे, बस आपको पता होना चाहिए, बेसिक मजबूत होगा तो आराम से आप क्वालिफाई कर लोगे, ठीक है। और जल्दी से सभी को शेयर कर दो, इसी प्रकार के सवाल आएंगे। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, कुछ जानकारी चाहिए तो इंस्टाग्राम में जुड़कर मुझसे पूछ सकते हो। चलो, so love you all, thank you all of you, अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।